आज आज मैं बनाने वाली हूँ न्यू ईयर वेलकम केक. पूरा बास्केट वाला केक बनेगा, एकदम बिल्कुल अलग बनेगा। और मैंने अभी तक ये वाली वीडियो अपने चैनल पर अपलोड ही नहीं की है क्योंकि मैं बनाई ही नहीं, कभी ऑर्डर ही नहीं आया ऐसा। तो आज पहली बार ऐसा ऑर्डर आया और ये देखिए हमारा स्पॉन्ज कैसा लग रहा है। अब बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि दीदी आपका जब होममेड प्रीमिक्स है तो फिर क्यों आप बाहर वाला प्रीमिक्स यूज़ करते हो? तो मैं एक बात एकदम मतलब जो होम बेकर्स बनना चाहते हैं या फिर जो है अभी, तो उन जो है उनको तो पता है कि अगर आप प्रीमिक्स यूज़ करेंगे तभी आप इतना बढ़िया सा स्पॉन्ज बना सकते हैं। होममेड वाला भी बेस्ट बनता है, ऐसा नहीं कहूँगी कि ऐसा नहीं बनता है, बट फिर भी फ़र्क होता है। और अगर आपको सेल करना है, आप बिज़नेस आगे बढ़ाना चाहते हैं, मीन्स अभी यही लाइन में आपको बिज़नेस करना है, तो जो रेडीमेड वाला प्रीमिक्स होता है ना, ये सस्ता भी पड़ता है, टेस्ट भी अच्छा होता है। मेरे हिसाब से सबको यही यूज़ करना चाहिए क्योंकि उनको बिल्कुल बेक कस्टमर जो भी आपसे लेंगे ना, उनको बिल्कुल बेकरी वाला चाहिए, मतलब बिल्कुल जैसा आप शॉप से लाते हैं ना वैसा चाहिए। तो अगर वैसा ही चाहिए तो आपको यही यूज़ करना पड़ेगा, प्रीमिक्स ही यूज़ करना पड़ेगा। और मैंने दिखाया भी है मैं कौन सा यूज़ करती हूँ, प्रिंसटाइन का करती हूँ। अभी तो ऑफ़र है इस पर भी, मीन्स हमारे ऑफलाइन में ऑफ़र है, ऑनलाइन का नहीं पता है मुझे, पर ऑफलाइन में अभी नौ सौ रुपये का पाँच के जी मिल रहा है। तो मैं तो वही लेके आ गई थी दो पैकेट, ताकि मतलब पूरा न्यू ईयर निकल जाए, क्रिसमस निकल जाए, हमारी क्लास भी निकल जाए। तो मैंने दो अपने मतलब बनाया है स्पॉन्ज, एक बनाया है पाँच इंच के केक टिन में और एक बनाया है छः इंच के केक टिन में, ठीक है। तो पहले दोनों को ना मैं आइसिंग कर लूँगी, छः इंच वाला भी कर लूँगी, पाँच इंच वाला भी कर लूँगी। और उसके बाद हमें पाँच इंच वाला रखना है नीचे और छः इंच वाला रखना है ऊपर, और बिल्कुल अलग। और मैंने क्या किया ना, थंबनेल में मैंने जो दिखाया है आपको वो उल्टा रख दिया मैंने, मीन्स बड़े वाले को नीचे रख दिया है छः इंच वाले को और पाँच इंच वाले को ऊपर रख दिया, बट मैंने गलत दिखा दिया है, पाँच इंच को नीचे रखना, छः इंच को ऊपर। उसके बाद मैंने सही किया, अभी मैं वीडियो में दिखाऊंगी। तो देखिए आपको स्पॉन्ज रखना है, शुगर सिरप से सोक करना है, क्रीम लगाना है, फिर क्रश लगाना। और यहाँ क्या हुआ ना, जैसे मैंने पहली लेयर स्टार्ट की ना, वैसे ही फ़ोन आ गया और मैम ने कम से कम दस मिनट तक खूब सारी मतलब न्यू ईयर की बधाई दी और तारीफ़ की <laughs> और उसमें टाइम चला गया, इसलिए वीडियो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ कि उसी फ़ोन से मैं बात करने लगी थी इसके लिए। तो मैं दूसरे वाले में दिखा दूँगी कि कैसे बनाना है। सबसे पहले आपको यही करना है कि स्पॉन्ज कट करना है, रखना है क्रीम लगा के, फिर शुगर सिरप से सोक करना है, फिर क्रीम लगाना है, फिर फैलाना है जैसे अभी मैं फैला रही हूँ। उसके ऊपर जिस भी फ्लेवर का आप केक बना रहे हैं वो फ्लेवर का क्रश यूज़ कर लीजिए। तो मैंने पाइनएप्पल का बनाया तो पाइनएप्पल क्रश यूज़ किया है, ठीक है। और यहाँ ना थोड़ा थोड़ा पहले क्रीम लगा के और क्रम कोट करके हटा लेंगे। और कम से कम आधे घंटे, आधा आधा घंटा दोनों को सेट करना ज़रूरी है, क्योंकि हम यहाँ पे टूथपिक बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे। न्यू ईयर का केक है, भरोसा नहीं लोग क्या मुंडी लगा दें, क्या कर दें। आजकल ये बहुत डर लगता है, बहुत भयानक मैंने वीडियो देखे है ऐसे वाले। तो मैं टूथपिक बहुत ही कम लगाती हूँ, मतलब दो तीन लेयर तक मैं टूथपिक लगाती ही नहीं। तो पहला मैंने बना के क्रम कोट करके रख लिया, ये दूसरा पाँच इंच वाला है और सेम मैंने एक एक कप का ही लिया है, एक के जी का ही केक मैं बना रही हूँ। तो दो कप 200 सौ वाले कप से मैंने एक कप लिया है पाँच इंच वाले में और 200 सौ वाले ही कप से सिक्स इंच के केक टिन में भी बनाया है एक कप लेके, ठीक है। अच्छे से ये पाँच वाला जो, पाँच इंच वाला जो केक टिन में हमने बनाया, इसको भी वैसे ही हम लोग आइसिंग कर लेंगे। मीन्स अपना शुगर सिरप से सोक, फिर अपना क्रीम, फिर क्रश लगा के बढ़िया से, और कम कम ही लगाऊँगी मैं, इसमें ज़्यादा क्रीम का यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि जिनका है ये उनको कम क्रीम वाला ही चाहिए। तो पहले में तो मैंने लगा दिया, दूसरे में थोड़ा कम ही यूज़ करूँगी क्योंकि इसको नीचे रखना है। ज़्यादा क्रीम लगाएंगे तो शायद बैठने के चांसेस हो सकते हैं, लेकिन अगर आप अच्छे से उसको सेट करेंगे ना, आधा एक घंटा एक घंटा अगर टाइम है तो एक घंटा और अच्छी बात है, वो अच्छे से सेट हो जाएगी तो उसके ऊपर जब वेट रखेंगे तो मतलब दबेगी नहीं और मीन्स वो जो पिचकने वाला जो टेंशन रहता है ना वो नहीं होगा, एकदम बढ़िया से बनने वाला है। तो ये पाँच इंच वाला भी रेडी कर लिए और इसके बाद ही मैंने थंबनेल निकाल लिया था क्योंकि स्टार्टिंग में मुझे याद ही नहीं था थंबनेल निकालने का कि अरे मैं फ़ोटो क्या लगाऊंगी थंबनेल पे, क्या दिखाऊंगी, फिर आप लोग आएंगे कैसे, <laughs> ऐसा टेंशन होता है। और यहाँ भी एक चीज़ ध्यान से देखिए, बहुत सारे लोग बोलते दीदी उठाना मुश्किल होता है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। देखिए दो नाइफ़ लीजिए और ये हाफ के जी का है जो पाँच इंच वाला था ना वो, तो मैंने देखिए यहाँ मेरी बेवकूफ़ी को भी देख लीजिए, मैंने यही किया, इसके ऊपर डाल दिया और बाद में जब ध्यान आया ना तब फिर मैं बोली अरे यार मैंने तो ये गलत कर दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए था। और यहाँ भी मैं मतलब गलती कर रही हूँ अभी भी, क्योंकि नीचे मुझे ये रखना था ना, मैंने पहले ही कर दिया है एक्चुअली गलती, इसे नीचे रखना था और थोड़ा सा मतलब ये छोटा लग रहा था, बहुत ज़्यादा छोटा लग रहा था, तो मैंने क्या किया वापस से क्रीम लगाया और उसको बैलेंस करना था मुझे, मतलब जो बास्केट दिखती है ना तिकोनी वाली जो बास्केट, वैसी बास्केट मुझे बनानी है, मतलब पूरा सीधा वाला बास्केट नहीं बनाना, फिर वो मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ मैंने देखिए उठाया और इसको उठा के इसके ऊपर रख दिया। फिर याद आया कि भाई मैंने तो गलती कर दिया, अब क्या करूँ। <laughs> फिर इसको हटा के और ये देखिए इतना करने के बाद याद आया, अभी इतना कर लिया, फिर मैं सोची कि बास्केट कुछ अलग तरह का नहीं लगेगा क्या, ऊपर छोटा नीचे बड़ा ऐसा। तो फिर ध्यान आया तो फिर मैंने उसको उठाया, दूसरी प्लेट में रखा, फिर इसको निकाल के टर्न टेबल पे रखा, फिर वापस छोटे वाले को उठा के उस पर रखा और फिर टर्न टेबल वाले को उठा के ये देखिए पूरी खिचड़ी पक गई थी। लेकिन मैंने अभी आइसिंग की नहीं थी तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा हुआ कि मतलब पूरी फिनिशिंग होने के बाद मुझे ये याद नहीं आया कि मैंने गलत रखा है। ठीक है, अच्छे से क्लीन कर लीजिए। फिर इसके ऊपर अब वापस से रखेंगे और अब आई असली मतलब उसको पूरा बास्केट वाला लुक देने के लिए। तो पहले मैं क्लीन करूँगी सारा जितना नीचे मैंने क्रीम व्रीम लगाया है। तो एक गीला तौलिया हमेशा अपने पास रखिए जिससे आप क्लीन कर पाएँ हर बारी। ये देखिए ऐसे रखना है, मतलब मैंने थोड़ा सा क्रीम लिया और छोटा काटा है पाइपिंग बैग को कि ताकि क्रीम ज़्यादा मुझे यूज़ ना करना पड़े, कम से कम मैं उसकी फिनिशिंग दे पाऊँ इसके लिए। फिर मैंने क्रीम चारों तरफ ऊपर थोड़ा सा लगा दिया एक्स्ट्रा में और नीचे मुझे तिकोना रखना है इसलिए मैंने नीचे कम क्रीम लगाया और सिर्फ हल्का सा स्क्रैप किया है इसलिए ताकि जो क्रीम ऊबड़ खाबड़ हो गई है ना वो एक बराबर हो जाए और जहाँ लग रहा है ज़्यादा खाली दिख रहा है क्योंकि जब बास्केट बनाएंगे ना तो ऊपर नीचे ना दिखे, इसके लिए क्रीम मैंने लगा दिया जहाँ जहाँ ज़रूरत थी वहाँ पर। देखिए ये अभी थोड़ा सा बास्केट वाला अपना लुक आ रहा है, जो हम लोग गमला गमला जो बनाते हैं ना, अपना फूल लगाते हैं जो, वो गमले वाला शेप देना था और कलर भी मुझे बिल्कुल वैसा ही रखना था। तो ये देखिए जहाँ अभी भी लग रहा है कि यहाँ पे बिल्कुल गड्ढा दिख रहा है, वहाँ फिर से मैं गड्ढे को भर रही हूँ और मतलब गड्ढों को भरना ज़रूरी हो ज़रूरी है, हो नहीं है। और ये मैंने बास्केट वाला बड़ी वाली जो नोज़ल आती है वो ली है, ठीक है। अब मैं ले रही हूँ ब्राउन कलर का gel colour. Gel colour brown वाला भी बहुत ही बढ़िया आता है। ये देखिए मैंने देखा ही नहीं कि मेरा मोबाइल का कैमरा है कहाँ। ये देखिए तो ऐसे डाल के अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। कम से कम सात आठ ड्रॉप डाल दीजिए ताकि एकदम से थोड़ा बास्केट वाला कलर आ जाए। तो ये ब्राउन वाला कलर लेंगे तो बढ़िया सा मस्त कलर आ जाता है। ये देखिए ऐसा लग रहा है कि इसमें मैंने वो डाला है, क्या बोलते हैं अपना, गनाश। गनाश भी डालते हैं तो थोड़ा थोड़ा ये वाला ही कलर आता है ना, तो अगर गनाश डालना हो तो ये डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास अभी टाइम भी नहीं था और मुझे पैसे भी उतने ही मिलने वाले थे, सिर्फ साढ़े छः सौ रुपये। तो मैंने इसके लिए पूरा मतलब गनाश का यूज़ नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी केक देखने में इतना बड़ा लगने वाला है ना, लगेगा ही नहीं कि ये वन के जी का केक है, क्योंकि दोनों को मैंने बराबर कर दिया। ये देखिए। और फिर आपको बास्केट बनाने का ना सबसे आसान तरीका ये, एकदम आराम आराम से बनाइएगा, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करिएगा कि हाँ मैंने देखा है यूट्यूब पे बड़े बड़े शेफ़ लोग को बनाते तो हमें भी वैसे फटाफट मारना है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, एकदम आराम से बनाइए क्योंकि जितना आराम से बनाएंगे उतनी बढ़िया बनने वाली है। और मैं तो आराम से ही बनाती हूँ भाई, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करती हूँ। और यहाँ देखिए क्या करना है, बस एक लाइन लेना है बास्केट बनाने का, मतलब यही एक तरीका ये है, सब यही बताएंगे। तो ये देखिए ऐसे करना है, फिर ऐसे करना है। यहाँ देखिए मैंने क्या गलती कर दी है, क्रीम ऐसा उठाया कि बेचारा एक बास्केट की पत्ती ही मतलब वो कि मुड़ गई है, बट कोई बात नहीं, बास्केट में थोड़ा टूट जाता है ना वो <laughs> बास्केट में जो उसकी बांस की पत्ती लगे, बांस लगा रहता है वो टूट जाता है, तो समझ लीजिएगा वो बांस की पत्ती टूट गई है ऐसा। बट कलर बहुत अच्छा लग रहा था। पहले मैं सोची थी ना कि छोटे वाले नोज़ल से बनाऊंगी, लेकिन छोटा वाला नोज़ल से शायद वो मतलब लुक नहीं आ रहा आता, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा छोटा है बास्केट। बास्केट वाली जो छोटी वाली नोज़ल आती है ना बहुत छोटी है, इसके लिए मैंने सोचा कि ऐसे ही बनाते बड़े वाले से, एकदम ज़बरदस्त लग रहा था। इसका लास्ट वाला लुक आप देखिएगा, कहेंगे ना कि सच में बहुत ही मतलब मतलब मैं अपने केक की तारीफ़ कर रही हूँ, लेकिन सच में अच्छा बना था इसलिए मैं तारीफ़। और आप लोग को बताना है पूरी वीडियो देखने के बाद कि कैसी लग रही थी, सच में अच्छा लग रहा था या नहीं, ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और ये देखिए, और हाँ अभी जो मेरा दूसरा वाला जो चैनल है ना Google courtyard, वहाँ पर एक कमेंट आया था कि तुम नहाती नहीं हो क्या, ऐसे तुम केक बनाती हो क्या। आप लोग जाइए वो कमेंट को देखिए ज़रा, चार चार कमेंट है, तुम महाराष्ट्र को गंदा कर रही हो और ऐसी मतलब अजीब अजीब सी ऊटपटांग मतलब क्या बोलते हो कमेंट। तो उन्होंने ना न्यू ईयर पे एक नया मुझे वो दे दिया है, क्या अवार्ड जैसा दे दिया है कि भाई नहाती नहीं हो, महाराष्ट्र को गंदा कर रही हो, ये कर रही हो। अरे भाई मतलब मैं क्या बोलूँ, समझ में नहीं आता। और आप लोग इतना सपोर्ट करते हैं, इतनी अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, बोलते हैं कि दिल को इतना सुकून मिलता है। और कुछ लोग ऐसे हैं और शायद कुछ यू एंड मी करके उनका नाम आ रहा है मेरे चैनल पे, आप जाके देखिए, कल मैंने जो वीडियो अपलोड की थी उस पर।
तो जो Google courtyard को नहीं देखते वो भी जाइए फटाफट से ज़रूर देखिए और नए साल पे ढेर सारा प्यार लुटाइए। और ये देखिए ऊपर ना मैंने बास्केट वाले नोज़ल से ही लाइन बना दिया ताकि वहाँ पे मैं फ्लावर्स रख सकूँ। और ये देखिए मैं तीन बना रही हूँ बेस, फिर ऊपर एक बना रही हूँ छोटू सा एकदम, उसका मतलब पॉइंट जो छोटू सा है ना वो बनाना है। फिर ऐसे अपना मतलब नोज़ल आर इलेवन मैंने यूज़ किया है और थोड़ा थोड़ा गैप दे के बनाइए ताकि लुक बिल्कुल फ्लावर के ना पेटल्स जो है ना वो थोड़ा दूर दूर दिखें और सुंदर दिखें। तो मैं यहाँ सिर्फ दो ही कलर का यूज़ करूँगी, ढेर सारा लाल पीला हरा मैं नहीं करने वाली, पीला तो करूँगी <laughs> लाल नहीं करूँगी क्योंकि मुझे सिर्फ दो ही कलर में ये बनाना है, पर्पल और येलो। और बहुत प्यारा लगा था, कलर कॉम्बिनेशन भी ना बहुत ही बढ़िया लग रहा था। ये लेमन येलो अपना डस्ट है, सादा डस्ट है, सिर्फ वनीला फ्लेवर है इसमें और ये कॉर्नफ्लोर से बना है तो बिल्कुल सेफ़ है। और ढेर सारा कलर ना डाल के ना आप डस्ट का ही यूज़ करिए। तो मैं क्या करती हूँ, सफ़ेद क्रीम से ही बनाती हूँ और कलर वाले जितने डस्ट आते हैं मेरे पास कम से कम पंद्रह बीस डस्ट इकट्ठा हो गया होगा धीरे धीरे ख़रीदते ख़रीदते, क्योंकि जब मार्केट जाती हूँ जब मुझे लगता है कि ना ये वाला कलर नहीं है मेरे पास, कुछ नया कलर दिखता है तो मैं वो ख़रीद लेती हूँ। तो मेरे पास अभी पर्पल वाला ख़त्म ही हो गया है ऑलमोस्ट। और ये मैं आपको पता है मैंने पर्पल और येलो सबसे पहला मैंने अपना समझ लीजिए अभी दो तीन साल हो गए, अभी तक एक्सपायर नहीं हुआ भाई, तो फिर इस पर भी बवाल हो जाएगा कि भाई एक्सपायर चीज़ें यूज़ करती हूँ। लेकिन बिल्कुल भी ख़राब मतलब ना तो उसका डस्ट ख़राब हुआ मीन्स ना गीला हुआ, कुछ कुछ अभी तक सेफ़ है, एकदम बढ़िया है। और ये नब्बे रुपये का मैंने लिया था और अभी कम से कम लगातार दो तीन साल से भी ज़्यादा ही हो गया, दो साल तीन साल हो गया शायद मुझे लिए हुए, और वैसे का वैसा ही है। तो ये देखिए हो गया। ऐसे ही करके मैं पूरा फूल सजाने वाली हूँ और बीच में ढेर सारे रसगुल्ले भी लगाने वाली हूँ, क्योंकि बीच में मुझे ढेर सारा क्रीम नहीं लगाना था, क्योंकि साइड में जब हम फ्लावर रख देते हैं ना तो बीच में गड्ढा हो जाता है, हो जाता है ना, तो वो वाले गड्ढे को भरने के लिए मैंने क्या किया, मेरे पास सफ़ेद वाला रसगुल्ला ढेर सारा था तो मैंने वो पूरा लगा दिया, डब्बा भर के मैं लाई थी कि न्यू ईयर में कुछ यूज़ करेंगे तो मैंने इसमें ही यूज़ कर लिया। ये देखिए ऐसे ही करके। और ये ना अब भी पीछे लग रहा था कि गिर ना जाए, इसके लिए मैंने क्या किया, पीछे थोड़ा थोड़ा सा वाइट वाला क्रीम भी लगा दिया ताकि अच्छे से वो चिपका रहे। और ये बनाना बहुत ही आसान है। ये देखिए ऐसे करना है आपको, दो तीन पॉइंट लेना है, छोटा बनाना है तो छोटा बना लीजिए, बड़ा बनाना है बड़ा बना लीजिए, जैसे फ्लावर्स आपको अच्छे लगते हैं, जैसे आप लगाना चाहते हैं वैसे आप बना सकते हैं। तो मैं सिर्फ दो ही कलर के लगा रही हूँ और कैसा लग रहा है कलर कॉम्बिनेशन ये भी ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। ये देखिए बस ऐसे नॉर्मली उठाना है, अपने केक के ऊपर रख देना है, बहुत ही सिंपल है बनाना। तो रोज़ साढ़े बारह बजे ना मैं वीडियो अपलोड कर देती हूँ, तो जिनको रोज़ कुछ नया सीखना हो, कुछ नया देखना हो, जानना हो, तो साढ़े बारह बजे फटाफट से फ़ोन खोल के बैठ जाया करिए, यूट्यूब खोल के, Gokul Kitchen खोल के बैठ जाइए और ढेर सारी वीडियो देखिए। और हाँ, जिन्होंने प्लीज़ मेरा दूसरा चैनल नहीं देखा है तो वहाँ भी जाइए, Google courtyard को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और मतलब वहाँ तो एंटरटेनमेंट के लिए और वहाँ मतलब मैं केक की वीडियो नहीं अपलोड करती, मैं सबको बोलती हूँ कि वहाँ कोई रेसिपी अपलोड नहीं होती, सिर्फ मेरे ब्लॉग अपलोड होते हैं। और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि रेसिपी तो दिखाया ही नहीं, क्या नौटंकी है ये, रेसिपी तो दिखाया नहीं। भाई वहाँ मेरा ब्लॉग का चैनल है, मैं सिर्फ ब्लॉग ही वहाँ दिखाऊँगी, वहाँ मैं रेसिपी नहीं दे। रेसिपी के लिए मेरे पास ऑलरेडी मेरा चैनल है, ये Gokul Kitchen जिंदाबाद। और यहाँ देखिए ना बीच में एक रख रही थी तो वहाँ बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी कि पीला रखूँ तो पीला बगल में है, पर्पल रखूँ तो पर्पल बगल में है। तो फिर मैंने आधे रोज़ को पीला कर दिया और आधे को पर्पल कर दिया, बीच में रख दिया, बहुत मस्त लग रहा था। ये देखिए आ गया हमारा सफ़ेद रसगुल्ला। किसके किसके मुंह में पानी आ रहा है तो फटाफट से रसगुल्ला खाइए और हैप्पी न्यू ईयर आप सभी को। मैं स्टार्टिंग में बोलना <laughs> भूल गई, मिठाई देखा तो हैप्पी न्यू ईयर की याद आई। आप लोग जहाँ से भी वीडियो देख रहे हैं खूब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, ज़बरदस्त रहिए और केक बनाते। तो जहाँ जहाँ ये दिख रहा है ना ये पूरा अपना गैप सफ़ेद वाला, वो मुझे वहाँ सफ़ेद नहीं दिखाना। और आप लोग भी जब बनाएंगे ना तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो वहाँ ना सफ़ेद दिखना नहीं चाहिए। तो मैंने अपना पाइपिंग बैग में ही जो क्रीम बची थी, इतने ही क्रीम बची, क्रीम भी एकदम कट टू कट बनी थी, मतलब बची नहीं बिल्कुल भी। तो इसी ग्रीन वाले क्रीम में ही मतलब सफ़ेद वाले क्रीम में ही येलो और ग्रीन कलर डाल दिया मैंने और पाइपिंग बैग को वी Shape में कट कर दिया और बीच में ये लग गया आपका पत्ती। और अब बताइए कि केक का लुक कैसा लग रहा है, पसंद आ रहा है या नहीं, कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आएगी वीडियो तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है अगर रोज़ कुछ नया देखना और सीखना चाहते हैं तो। ये देखिए मैं हर तरफ से घुमा घुमा के कैमरा दिखा रही हूँ, भैया इधर से भी देखो, भैया इधर से भी देखो कैसा लग रहा है। और फ्लावर्स भी बताइएगा कि कैसे लग रहे हैं। एक दो फ्लावर्स थोड़े से बिगड़ गए हैं, बिगड़ गए हैं मतलब इतनी जल्दबाजी में बना रही थी ना, क्रीम ख़त्म हुआ तो फटाफट क्रीम बनाया और फूल बनाना स्टार्ट किया। ये देखिए अब तो मुझे बोला ही नहीं जा रहा, मुझे रहा भी नहीं जा रहा, मैं जा रही हूँ पैक करने इसको। तो मैं लेके आ गई अंदर। अभी मैं दिखा रही थी बाहर का, और कम से कम मैंने इसे एक घंटा रख दिया था सेट होने के लिए, अच्छे से सेट हो गया। अब ये लगातार दो तीन घंटे भी बाहर रहेगा तो इस केक को कुछ भी नहीं होने वाला है। फिर आगे लिखने के बारे में हस्बैंड जी उन्होंने बोला कि उस पर हैप्पी न्यू ईयर लिख दीजिए, और मुझे ये लिखने में बड़ी प्रॉब्लम होती है, राइटिंग अच्छी नहीं है मेरी, मैं सुधार भी नहीं पा रही हूँ, तो बड़ी मुश्किल से लिख दिया। थोड़ा सा हल्का सा स्प्रे कर दिया, स्प्रे करना नहीं था, एकदम बिल्कुल हल्का किया है, सिर्फ हल्की सी शाइन चाहिए इसके लिए। और ये बड़ा वाला जो डब्बा अभी आप देख रहे हैं ब्लैक वाला, ये डब्बा आपको मिलता है साठ रुपये का। तो अगर कस्टमर को आप दे रहे हैं तो इसके पैसे आप पहले से ही जोड़ के रखिए, साठ के बदले आप अस्सी रुपये जोड़ के रखिए अगर दूर से लाते हैं तो। पास में है तो दस रुपये ले लीजिए एक्स्ट्रा। मैं तो पूरा मतलब साठ के साठ ही ले रही हूँ क्योंकि मैं बहुत पहले से ला के रखी हुई थी डब्बा इसके लिए। तो ये देखिए ये हो गया। और इधर आगे से दिखाती हूँ कि कैसा लग रहा है। ऐसे पैक हो जाएगा तो ऊपर से भी अच्छा लगेगा देखने में, कस्टमर को भी अच्छा लगेगा। और इधर से ये देखिए, ठीक है। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में। तो वेलकम केक हो गया रेडी। So thank for watching.